Hello everyone, welcome to the channel Gyapan Academy. चलिए समझते हैं physics का नेक्स्ट टॉपिक जिसका नाम है अवतल लेंस से प्रतिबिंब निर्माण, यानी कि कैसे अवतल लेंस से इमेज बनाते हैं, प्रतिबिंब बनाते हैं, ये डिस्कस करेंगे हम लोग इस वीडियो में। और जिस तरह मैं उत्तल लेंस से प्रतिबिंब निर्माण के लिए मैं दो तीन किरणों को आपसे मिलाई थी, उसी तरह अवतल लेंस से प्रतिबिंब निर्माण के लिए आपको मैं दो तीन किरणों को मिलाऊंगी, जिससे आपको हेल्प मिलेगी कि कैसे अवतल लेंस से प्रतिबिंब को बनाते हैं। ठीक है, तो सबसे पहली किरण ये है कि मुख्य अक्ष के समांतर आती है, ये पहली किरण हो गई, एक मिनट, ये हो गया। ठीक है, मुख्य अक्ष के समांतर आती किरण अवतल लेंस से ऐसे उसका अपवर्तन होता है कि वो F2 से आती हुई प्रतीत होती है। जैसे मान लीजिए ये आई और इसका अपवर्तन ऐसे होगा, एक मिनट, ऐसे, ठीक है। तो ऐस वास्तव में तो ये जो किरण आई है मुख्य अक्ष के समांतर, ये तो उधर चली गई, लेकिन ऐसा लगता है कि ये जो किरण है वो इस बिंदु से आती हुई दिख रही है। बिल्कुल, अगर देखा जाए यहाँ पर कोई इंसान रहेगा तो लगेगा कि क्या कि उस ये इस बिंदु F2 से आती हुई प्रतीत हो हुआ उसको दिखाई देगा, या फिर हम लोग यहाँ से देखें तो हम लोगों को लगेगा कि ये जो किरण है ये इस बिंदु से जा रही है। तो पहला किरण क्या समझ गए आप लोग? पहले किरण से मिल लिए कि अगर मुख्य अक्ष के समांतर आएगी किरण तो वो अवतल लेंस से अपवर्तन के बाद F2 से आती हुई प्रतीत होगी या जाती हुई प्रतीत होगी, ठीक, F2 से, ठीक। अब देखिए दूसरी किरण से मिलिए, अगर कोई किरण इस प्रकाशिक केंद्र O को टारगेट करते हुए आ रही है, O पर आ रही है इस तरह, ठीक है, तो वो बिना विचलन के उसका अपवर्तन नहीं होगा, यानी कि वो अपने रास्ते से बिना विचलन के अपने सीधे निकल जाएगी इस तरह, इसमें कोई अपवर्तन नहीं होगा। अपवर्तन तो होगा लेकिन ये अपने रास्ते से विचलित नहीं होगी, ठीक है। तो दो किरण मिल लिए आप लोग। पहली किरण क्या होगी, मुख्य अक्ष के समांतर जाती किरणें अपवर्तन के बाद F2 से मिलेंगी। दूसरी किरण क्या हो गई कि अगर कोई किरण लेंस के प्रकाशिक केंद्र पर आ रही है तो बिना विचलन के सीधे निकल जाएगी। यही था बिल्कुल उत्तल लेंस में। अब ज़्यादा इम्पोर्टेंट जो है ना ये दोनों किरण है, ये और ये, ठीक है। तो लीजिए यहाँ तक फटाफट स्क्रीनशॉट, और फिर हम लोग समझते हैं अवतल लेंस से कैसे प्रतिबिंब को बनाते हैं, ठीक है। लीजिए अब चलिए समझ लेते हैं कि अवतल लेंस से कैसे प्रतिबिंब बनता है। इसके लिए आपको वस्तु को स्थिति ढूंढनी पड़ेगी। अब देखिए वस्तु की स्थिति सबसे पहले हम लोग रख रहे हैं, यानी कि वस्तु को बिंब को हम लोग अनंत पर रख रहे हैं। अनंत का मतलब क्या होता है? अनंत का मतलब होता है बहुत ही दूर, जिस दूरी को आप माप नहीं सकते हैं उस दूरी को बोला जाता है अनंत, उस जगह को बोला जाता है अनंत, आप माप नहीं सकते, बहुत ही दूर होता है अनंत। ठीक है, तो हम वस्तु को कहाँ रख रहे हैं? बहुत ही दूर अनंत पर, जिसको मापा नहीं जा सकता है। और उस वस्तु का प्रतिबिंब देखते हैं कि इस लेंस में कैसे बनेगा। ठीक है, तो हम कहाँ रखे वस्तु को? अनंत पर। और अनंत किसी भी वस्तु का प्रतिबिंब बनाने के लिए उससे दो किरणें लेकर आते हैं, तो अनंत से दो किरणें लेकर आएंगे, और जब अनंत से दो किरणें आती हैं तो वो एक दूसरे के समांतर होती हैं। क्या होती है? समानांतर होती हैं। तो पहली किरण ये आ गई, समांतर लेकर आना है ना, इस तरह समांतर ले आइए। दूसरी किरण ये आ गई, ये पहली हो गई, ये दूसरी हो गई। ये कहाँ से आ रही है? अनंत से, एक दूसरे के समांतर। ठीक है, अभी मैं आपको पहली किरण से मिलाई थी, क्या था कि जब भी, भी अवतल लेंस से मुख्य अक्ष के समांतर आती हुई किरणें अपवर्तन होता है उनका, तो वो फोकस से जाती हुई या आती हुई प्रतीत होती है। ठीक है, तो यहाँ पर क्या है, ये पहली किरण को देखिए मुख्य अक्ष के समांतर है बिल्कुल, तो इसका अपवर्तन कैसे होगा? बिल्कुल पहले वाली किरण की तरह, यानी कि ये ऐसे जाएगी कि लगेगा कि इस फोकस से आती हुई प्रतीत हो रही है। उसी तरह इसके साथ भी होगा, ये ऐसे जाएगी कि लगेगा कि फोकस से पीछे आती हुई प्रतीत हो रही है। यानी कि ये दोनों किरणें अपवर्तन के बाद तो रियल में एक दूसरे से दूर जा रही हैं, एक दूसरे से दूर जा रही हैं, इनके बीच की दूरी बढ़ती जा रही है, लेकिन हम इनको अगर ज़बरदस्ती पीछे की तरफ मिलाएं तो यहाँ पर ये मिल रही हैं। तो जहाँ पर किरणें मिलती है वहाँ पर क्या बनता है? इमेज बन जाता है। तो यहाँ पर किरणें मिल गई, यानी कि F2 पर क्या बन गया? इमेज। और एक आप बात बताइए, क्या ये किरणें रियल में अपने आप से मिल रही है? बिल्कुल नहीं, ये तो रियल में एक दूसरे से दूर जा रही हैं, लेकिन हम लोग इसको ज़बरदस्ती पीछे मिलाए हैं, हम लोग ज़बरदस्ती किए हैं, डॉट डॉट कर कर पीछे की तरफ मिलाए हैं। इसीलिए ये जो प्रतिबिंब बनेगा, ये जो इमेज बनेगा वो होगा आभासी, यानी कि वर्चुअल। ठीक है, तो प्रतिबिंब की स्थिति क्या होगी? तो F2 पर, क्या लिख सकते हैं? F2 पर। ठीक, प्रतिबिंब की प्रकृति कैसी होगी? क्या वो आभासी होगा कि वास्तविक होगा? बताइए। बिल्कुल आभासी होगा, वर्चुअल होगा, क्योंकि यहाँ पर किरणें अपने आप नहीं मिल रही है, हम लोग मिला रहे हैं। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? प्रकृति वा सॉरी आभासी ना, आभासी।
आभासी तथा इसका ये क्या प्रतिबिंब जरा देखिए, ये प्रतिबिंब सीधा बना है कि उल्टा बना है? ये जो F2 पर प्रतिबिंब बना है ये सीधा बना है कि उल्टा बना है? तो इसे ये कैसे मालूम चलेगा? देखिए पहली किरण है, पहली किरण अपवर्तन के बाद ऊपर की ऊपर है, दूसरी किरण अपवर्तन के बाद नीचे की नीचे है, यानी कि ये जो इस वस्तु का जो प्रतिबिंब बन रहा है वो बिल्कुल सीधा बन रहा है, सिंपल सीधा बन रहा है, क्योंकि ऊपर का ऊपर। अगर ये पहली किरण नीचे चली जाती और दूसरी किरण ऊपर चली जाती तब ना उल्टा बनता। यहाँ पर तो पहली किरण ऊपर ही है, दूसरी किरण नीचे के नीचे है, तो यहाँ पर क्या बन रहा है? आभासी तथा सीधा प्रतिबिंब बन रहा है। ठीक, प्रतिबिंब का आकार कैसा है? इमेज जो यहाँ पर बन रहा है इसका आकार कैसा है? क्या वस्तु से बड़ा है कि छोटा है? आपका तो वस्तु रखा है अनंत पर, बहुत ही दूर, और उसका जो प्रतिबिंब बन रहा है, इमेज बन रहा है, वो बिल्कुल इस बिंदु F2 पर इतना छोटा सा बन रहा है, छोटा सा, यानी कि उस वस्तु का प्रतिबिंब एक छोटा सा बिंदु आकार का बन रहा है। इसीलिए हम लोग बोलेंगे इसको कि अत्यंत छोटा बन रहा है प्रतिबिंब। ठीक है, तो क्या हो गया? अत्यंत छोटा, यानी कि बहुत ही छोटा बिंदु के बराबर प्रतिबिंब बन रहा है। ठीक, दूसरा है बिंब की स्थिति, यानी कि वस्तु को चेंज कीजिए, उसके जगह को चेंज कीजिए। अब हम लोग रख दिए अनंत और ओ के बीच, यानी कि अनंत जहाँ पर ये वस्तु रखा था अनंत पर बिंब की स्थिति थी, यानी कि बहुत ही दूर, जिस दूरी को आप माप नहीं सकते, वहाँ पर वस्तु से, वहाँ से लेकर आप इस ओ के बीच तक कहीं भी आप रख दीजिए। आप यहाँ पर भी रख सकते हैं, यहाँ पर भी रख सकते हैं, यहाँ पर भी रख सकते हैं, मतलब अनंत से लेकर इस ओ तक कहीं भी आप रख सकते हैं। अब ज़रूरी नहीं है कि मैं यहाँ पर बना रही हूँ, यहाँ पर वस्तु को रखकर प्रतिबिंब का इमेज बनाऊँगी, सॉरी इस वस्तु का इमेज बनाऊँगी, तो आप लोग भी यहीं पर रखकर बनाएंगे। यहाँ से लेकर यहाँ तक कहीं भी रख सकते हैं, बस इतना ही समझ जाइए। ठीक है, तो यहाँ पर मैं चलिए रख दी इस वस्तु को, इसका प्रतिबिंब कैसा बनेगा? पहले तो एक समांतर किरण लेकर जाइए, ठीक, ये समांतर गई, कैसे गुजरेगी कि F2 से आती हुई प्रतीत होगी, तो इसको गुजारिए, ऐसा लगेगा कि F2 से आती हुई प्रतीत हो रही है। ठीक, अब दूसरी किरण को O से लेकर चले जाइए, O से तो, तो सीधा निकल जाएगी, है ना। दूसरी किरण को दूसरी किरण से मिलाई थी ना, तो ये बिना विचलन के क्या होगा, सीधा निकल जाएगी। अब एक बात बताइए, ये पहली किरण हो गई, ये वाली पहली किरण, ये वाली दूसरी किरण, ये दोनों किरण की क्या एक दूसरे से मिलेंगी? मिलेंगी? बिल्कुल नहीं मिलेंगी। क्यों? क्योंकि ये जो दोनों एक दूसरे से अपोजिट जा रही हैं, इनके बीच की दूरी क्या हो रही है, बढ़ती जा रही है, तो ये ज़िंदगी में कभी एक दूसरे से नहीं मिलेंगी। लेकिन हम इसको मिलाएंगे।
इस ये तो इसको पीछे खींचेंगे और इसको थोड़ा सा पीछे खींचेंगे और पीछे ओवरलैप कर कर यहाँ पर मिल रही है ना, यहाँ पर मिल रही है, तो यहाँ पर बन जाएगा इस वस्तु का यहाँ पर प्रतिबिंब। कहाँ बन गया? F2 और O के बीच। तो प्रतिबिंब की स्थिति क्या हो गई? F2 तथा O के बीच, F2 तथा O के बीच, F2 तथा O के बीच। ठीक है, प्रतिबिंब की तो स्थिति मालूम चल गया। अब प्रकृति बताइए। अब एक बात बताइए, क्या ये रियल में अपने आप से मिल रही है? नहीं, बिल्कुल नहीं, क्योंकि ये तो रियल में एक दूसरे से दूर जा रही है। हम तो ज़बरदस्ती इसको पीछे डॉट डॉट कर कर मिला रहे हैं तो यहाँ पर मिल रही है। तो जिसको हम लोग खुद से मिलाते हैं डॉट डॉट करके, उस वहाँ पर बनता है क्या? आभासी प्रतिबिंब। तो हम लोग यहाँ पर लिख सकते हैं कि वह जो प्रतिबिंब बना है वो आभासी बना है। और तथा क्या ये वस्तु सॉरी क्या ये प्रतिबिंब सीधा बना है कि उल्टा बना है? बिल्कुल सीधा बना है, मुख्य अक्ष के ऊपर है यानी कि सीधा बनेगा। यहाँ पर वस्तु है, यहाँ पर इसका इमेज बन गया, तो आभासी तथा सीधा। ठीक, अब देखिए वस्तु का सॉरी प्रतिबिंब का आकार कैसा है। वस्तु का इतना बड़ा आकार है, इसका जो प्रतिबिंब बना है इससे छोटा बना है, यानी कि हम लोग लिख सकते हैं कि भी प्रतिबिंब का जो आकार है वो बिंब से छोटा है। ठीक, मालूम चल गया। अनंत और ओ के बीच अगर वस्तु को कहीं भी रख रहे हैं तो उसका प्रतिबिंब कहाँ बन रहा है? F2 और O के बीच, आभासी तथा सीधा और बिंब से छोटा। ठीक है, समझ में आया। ये हो गया अवतल लेंस से प्रतिबिंब निर्माण। ठीक है, तो लीजिए यहाँ तक फटाफट स्क्रीनशॉट। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए खुदा हाफिज़।